नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन आप सभी का द डिबेट में। मैं ब्रजेश मिश्रा हूं। बहनों भाइयों, 10 महीने के बाद UTTAR PRADESH में विधानसभा के चुनाव होने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी, यानी UTTAR PRADESH में चुनाव अब सिर पर आ गया है। तो जब चुनाव सिर पर आता है तो राजनीतिक दल क्या करते हैं, हमें उनके सेनापतियों यानी उनके पार्टी के प्रमुखों को पॉलिटिकली ट्रैक करना चाहिए कि एक्चुअली वो क्या कर रहे होते हैं। तो जब आप उनकी गतिविधियों का राजनीतिक आकलन करते हैं तो आप उनको, आपको उन्हें ट्रैक करने में आसानी होती है कि वो किन मुद्दों की तरफ बढ़ रहे हैं, उनके पास रिसोर्स कितने हैं, उनके इश्यूज क्या हैं और वो किस प्रकार की छवि जनता के बीच प्रस्तुत करना चाहते हैं। अब राजनीति के मायने बदल गए हैं, अब परसेप्शन की पॉलिटिक्स होती है। परसेप्शन मतलब धारणा, कि आपके बारे में धारणा क्या है, आपकी पार्टी के बारे में धारणा क्या है और आपके मुद्दों को लेकर धारणा क्या है और आप लोगों के सेंटिमेंट्स को कितना छूते हैं, लोगों के इमोशंस, रिलीजियस सेंटिमेंट्स जिनको हम धार्मिक भाव भी कहते हैं, उनको आप कितना छूते हैं और आम मसले, प्रमुख मुद्दे, उनमें आप की भूमिका और आपकी छवि क्या है। यह एक बेहद महत्वपूर्ण कारक हो गया है UTTAR PRADESH की राजनीति में। और छवि कोई एक दिन में नहीं बनती है, एक घंटे में नहीं बनती है, एक हफ्ते में नहीं बनती है, एक महीने में नहीं बनती है, एक वर्ष में भी नहीं बनती है। छवि बनती है एक सतत प्रक्रिया है, एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। उस प्रोसेस से हर पॉलिटिकल पार्टी के सुप्रीमो को यानी सेनापति को गुजरना होता है। तो आप देख रहे होंगे कि पिछले दिनों काफी वक्त से परसेप्शन की इस पॉलिटिक्स को आगे बढ़ाने की प्रक्रिया में तीन बड़े दल UTTAR PRADESH में लगे हैं। भारतीय जनता पार्टी, जिनका आधार ही परसेप्शन पर टिका हुआ है, समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव। अब वो भी परसेप्शन की उसी प्रकार की राजनीति कर रहे हैं जैसी वक्त की आवश्यकता है। और इसमें नया रंग भरा है प्रियंका गांधी ने। अगर वो मंदिर जाती हैं तो दरगाह भी जाती हैं, अगर वो संगम स्नान करने जाती हैं तो वो शंकराचार्य जी से मिलने भी जाती हैं, अगर वो दरगाह पर अगरबत्ती सुलगाती हैं तो माथे पे त्रिपुंड भी लगाती हैं। सहारनपुर में शाकुंभरी माता के दर्शन हो या फिर कल संगम में स्नान। कांग्रेस सॉफ्ट हिंदुत्व का एक मैसेज देना चाहती है। मुस्लिम परस्त की छवि से वो बाहर आना चाहते हैं। इस छवि से निकलने की छटपटाहट कांग्रेस के भीतर देखने को मिल रही है। यह एक कड़वा सच है। मकसद यही है, लेकिन बोलना नहीं है। यह राजनीतिक दलों का एक दस्तूर होता है। हमारे जैसे पत्रकार वो बातें बताने की कोशिश जनता को करते हैं। एक बड़े समाज को, एक बड़े वर्ग को लुभाने की कोशिश, यही काम भारतीय जनता पार्टी भी करती है। और शायद यही वजह है कि हर दो महीने में एक बार अयोध्या का दौरा UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री करते हैं। परसेप्शन। और अब अखिलेश यादव भी उसी राह पर हैं। सॉफ्ट हिंदुत्व की उन्होंने नई परिभाषा गढ़ी है। मंदिरों को दर्शन करना, धार्मिक नेताओं से मुलाकातें करना, चित्रकूट में कामदगिरी महाराज की परिक्रमा करना, या फिर विभिन्न धार्मिक गुरुओं से मुलाकात करना, उनके इश्यूज को एड्रेस करना। अखिलेश यादव भी समाजवादी पार्टी की परंपरागत छवि से बाहर निकलना चाहते हैं और वो बताना चाहते हैं कि वो सबके हैं, किसी एक जाति के नहीं, किसी एक मजहब के नहीं, किसी एक कम्युनिटी के नहीं, बल्कि वो सबके लिए काम करना चाहते हैं। वो ये परसेप्शन अपने बारे में एक बिल्टअप कर रहे हैं। चौथी पॉलिटिकल पार्टी बहुजन समाज पार्टी को, they don't care about perception. उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप मायावती के बारे में क्या राय रखते हैं, लीस्ट बॉदर। आप जो उनके बारे में धारणा रखते हैं रखिए, मीडिया उनके बारे में कुछ भी चलाता है चलाए, उन्हें फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो इस प्रकार के परसेप्शन की पॉलिटिक्स नहीं करते हैं। उनका फंडा क्लियर है, उनका दस्तूर क्लियर है, उनकी सोच क्लियर है। तो क्या ये UTTAR PRADESH का चुनाव वाकई में एक धर्मयुद्ध में तब्दील हो गया है? क्या कांग्रेस कोई बड़ी भूमिका निभाएगी? एक पांचवें प्लेयर की एंट्री हुई है, आम आदमी पार्टी। वो अभी दूसरे तरह के परसेप्शन की लड़ाई लड़ रहे हैं। वो UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी को घेरने की आम आदमी पार्टी हर संभव कोशिश करती है। बीजेपी उसे नोटिस में ले या ना ले, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, पर वो बीजेपी को घेरने में कोई भी कसर बाकी नहीं छोड़ते हैं। हर नाके पे बीजेपी को घेरने की कोशिश करते हैं और आम आदमी पार्टी को इस घेराबंदी में कामयाबी भी मिल रही है और उनके सेनापति संजय सिंह सड़कों पर लड़ते हुए दिखाई भी दे रहे हैं। यह भी एक प्रकार का परसेप्शन है कि आम आदमी पार्टी लड़ते हुए दिखना चाहती है। अब एक संयुक्त मोर्चा है, अभी उसका वजन UTTAR PRADEsh में समझना बाकी है कि उनकी क्या स्थिति है और वो किधर जाकर खड़े होंगे। तो क्या UTTAR PRADEsh में इस बार मुद्दे नहीं चलेंगे, परसेप्शन चलेगा? क्या UTTAR PRADEsh में जनता के मसाइल पर चर्चा नहीं होगी बल्कि मंदिर मस्जिद के विषय पर चर्चा होगी? क्या हमारे नेताओं को वास्तविक मुद्दों पर चर्चा करनी चाहिए या फिर इस तरह के सेंटिमेंटल इश्यूज पे? लेकिन नेताओं की भी ज्यादा गलती नहीं है, जनता को भी यह सब पसंद है। चुनाव तक जनता अपने वास्तविक मुद्दों पर चर्चा नहीं करती, उन पर बात नहीं करना चाहती। चुनाव बीतने के बाद उसको अपनी सब तकलीफें याद आती हैं, लेकिन चुनाव में वो वही करती है जनता जो हमारे पॉलिटिशियन चाहते हैं, जो हमारे नेता चाहते हैं। तब जनता ना तो भ्रष्टाचार की बात करती है, ना कानून व्यवस्था की बात करती है, ना बेरोजगारी की चर्चा करती है, ना इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करती है, ना स्कूल और अस्पताल की बात करती है। गलती जनता की तरफ से भी है। शायद इसी कारण परसेप्शन की पॉलिटिक्स ज्यादा जोर पकड़ रही है। अगर आप मुद्दों पर आधारित रहते यानी जनता, तो नेता वो करते जो आपको वास्तविक रूप से चाहिए, आपको चाहिए, आने वाली पीढ़ी को चाहिए। लेकिन नेता भी आपको वही देता है जो आपको चाहिए होता है। तो अगर आप बदलाव की राजनीति चाहते हैं तो नेताओं से बदलने की अपेक्षा मत कीजिए, स्वयं को बदलिए। जिस दिन आप बदलने की कोशिश करेंगे और आप बदलेंगे, देश की राजनीति बदल जाएगी, UTTAR PRADEsh की परंपरागत राजनीति बदल जाएगी। सरकारों ने आपके लिए क्या किया, यह सवाल होना चाहिए। आपके बच्चों के लिए क्या किया, इस पर बात होनी चाहिए। रोजगार के लिए क्या किया, इस पर चर्चा होनी चाहिए। खेती किसानी के लिए क्या किया, इस पर बात होनी चाहिए। बिजली कितनी महंगी कर दी, इस पर भी बात होनी चाहिए। तो UTTAR PRADEsh में मुद्दों की कमी नहीं, मुद्दे बहुत हैं, लेकिन क्या परसेप्शन की पॉलिटिक्स मुद्दों पर भारी पड़ेगी? आज का विषय यह है मेरा डिबेट का। और इसमें पॉलिटिकल पार्टी को ब्लेम करने से ज्यादा इसमें जनता की सहभागिता की आवश्यकता है। अगर अब आपने आंखें नहीं खोली तो अपने बच्चों को क्या देकर जाओगे और क्या मुंह दिखाओगे अपने बच्चों को, यह जरूर याद रखना आज सोने से पहले। इसलिए यह डिबेट बड़े गौर से सुनना, ध्यान लगा के सुनना, परसेप्शन पे न जाके अपने मुद्दों पर टिके रहना, तभी UTTAR PRADEsh तरक्की के रास्ते पे चलेगा, तभी आप पूरे भारत में नंबर एक स्टेट बनेंगे, तभी आपके बच्चों को रोजगार मिलेगा, आपके बच्चों को शिक्षा मिलेगी, अच्छा स्वास्थ्य मिलेगा, आपकी खेती ठीक होगी, प्रदेश की तरक्की होगी और प्रदेश का उन्नयन और विकास होगा। कुछ बयान सुने।
माघ में जाए, कोई कुंभ में जाए तो उसमें आपत्ति नहीं होती है, अच्छी चीज़ है, जाना चाहिए। मगर चुनाव के पहले जनेऊ याद आ जाए, मंदिर याद आ जाए, गंगा जी याद आ जाए, वो सही नहीं होता।
भारतीय जनता पार्टी का कोई पेटेंट नहीं है धर्म का। सारे लोग जो हिंदुस्तान में रहते हैं, सबको अपने अनुसार धर्म का आचरण करने, उसका पालन करने, उस पर आगे बढ़ने की आज़ादी है।
जो राम के अस्तित्व को नहीं मानते, जो राम सेतु को नहीं मानते थे, जिन्होंने राम के खिलाफ हलफनामे दिए अदालतों में, जिन्होंने राम भक्तों पे गोली चलाई, अब ये आगामी 2022 के चुनाव को देखकर इस तरह मंदिर मंदिर भटकते फिर रहे हैं, इससे अतिरिक्त कुछ नहीं।
कोई विपक्ष का नेता जैसे ही धार्मिक स्थल पे अपनी सामान्य आस्थाओं के साथ जाता है, इनकी चूलें हिल जाती हैं, चिंताएं मन में उभर कर उभर जाती हैं। इनको चाहिए कि धर्म को बेचना बंद करें, जनता ने मौका दिया है, उसकी समस्या सुलझाने का काम करें।
तो आज की इस बेहद महत्वपूर्ण डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। मेरे साथ हरीशचंद्र श्रीवास्तव UTTAR PRADESH में बीजेपी के प्रवक्ता हैं, चक्रपाणि महाराज हिंदू महासभा के अध्यक्ष हैं, अरुण त्रिपाठी कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, असीम वकार एआईएमआईएम से हैं और विवेक साइलस समाजवादी पार्टी से, मनीष सिंघवी बहुत ही जाने माने पॉलिटिकल एनालिस्ट और वीरेंद्र सिंह जी हमारे स्टेट हेड। बहुत स्वागत, शुक्रिया आपका, धन्यवाद इस कार्यक्रम में मेरे साथ शिरकत करने के लिए। भाई हरीश जी, जिस काम में आपका पेटेंट है, जिस काम में आपके पास कॉपीराइट है, अब वो काम तमाम और पॉलिटिकल पार्टी करने लगी हैं, तो क्या आप अपना परसेप्शन बदलेंगे या फिर आप अपनी पेटेंट किए हुए ही मुद्दे पर आगे बढ़ेंगे?
ब्रजेश जी, हमारा पेटेंट है अंत्योदय और हम अंत्योदय के लिए काम कर रहे हैं।